Should be always alert mentally. अब ऐसा नहीं है वो ऑफिस आया है, फिजिकली ऑफिस में प्रेजेंट है, दिस इज़ नॉट एनफ, उसको मेंटली भी प्रेजेंट होना है, ठीक है। अब जैसे कि स्कूल में कभी-कभी क्या होता है, हम लोग जाते हैं, हम लोग जाके अपने बेंच पे बैठ जाते हैं, मैडम पढ़ा रही होती है और हम दिमाग हमारा सो रहा होता है, कुछ समझ नहीं आता, कुछ समझ नहीं आता मैम क्या पढ़ा रही है क्या नहीं पढ़ा रही है, ऐसे बस झटके आते रहते हैं नींद के। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको अलर्ट रहना चाहिए हर वक्त वो मेंटली, ठीक है, यानी मेंटली फिजिकली दोनों से ऑफिस में दोनों तरीके से प्रेजेंट होना है और एम्प्लॉयज़ के जो भी प्रॉब्लम है उसको प्रॉपर सॉल्व करना है। आगे बढ़ते हैं। Should have patience to listen problems of employees and not lose temper easily. अभी पता है क्या होगा, जो आपका एचआर मैनेजर है, मैंने कि जैसे कि बताया आपको, अभी एम्प्लॉयज़ बार बार प्रॉब्लम्स लेके टॉप management के पास तो भागता नहीं है, वो एचआर मैनेजर के पास जाता है। तो उसके अंदर इतना पेशेंस होना चाहिए कि वो उनकी प्रॉब्लम सुन सके। सपोज ऑफिस में कोई इशू हो गया, कंप्यूटर में या नेटवर्किंग में कुछ कुछ दिक्कत आ गई, तो क्या होगा, बार बार हर एक एम्प्लॉय एक ही प्रॉब्लम लेके जाएगा, बार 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 बार। तो ऐसा नहीं है एकदम गुस्सा हो जाओ, अरे तुम तो पागल हो गए हो, अभी ये आया था, अब दूसरा आ गया, अब तीसरा आ गया, अब चौथा आ गया, बार बार एक ही प्रॉब्लम ले लेके आए जा रहे हो तुम मेरे पास, दिमाग तो नहीं खराब हो गया तुम सबका, ऐसे नहीं बोलना चाहिए उसको। उसको पेशेंस होना चाहिए, मतलब आराम से हर एक एम्प्लॉय की बात सुननी है, ठीक है, सारे एम्प्लॉयज़ की प्रॉब्लम्स को सुनना है, ये नहीं कि गुस्सा हो जाना है भाई, क्योंकि उसका जॉब ही यही है कि एम्प्लॉयज़ आएंगे उसके पास अपने प्रॉब्लम्स लेकर, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। Should not depend on formal authority too much. उसको फॉर्मल अथॉरिटी पे बहुत ज़्यादा डिपेंड नहीं होना है, यानी टॉप management में एकदम हर एक चीज़ पे, जैसे कि टॉप management ने कुछ बोला ये चीज़ प्रोवाइड करा देंगे या नहीं भी बोला चलो एम्प्लॉयज़ को, तो उसको ये नहीं कि फॉर्मल अथॉरिटी पे यानी टॉप management में बिल्कुल डिपेंड हो जाना है, ठीक है। उसको क्या करना है, एम्प्लॉयज़ के लिए, उनके बेनिफिट के लिए, उनके वेलफेयर के लिए खुद आगे जाके कन्विंस करना है टॉप management को कि भाई ये प्रॉब्लम है जो कि एम्प्लॉयज़ फेस कर रहे हैं और इसका सोल्यूशन आप लोग निकालेंगे, ठीक है। ये नहीं करना है कि बिल्कुल बैठ जाना है, टॉप management अपने आप करती रहेगी, बाकी एम्प्लॉय झेल तो रहे हैं, मेरे को क्या है, ठीक है। तो उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ बनती है। आगे आगे बढ़ते हैं। Should be a good leader and guide subordinates towards organisational goals, ठीक है। अब एचआर मैनेजर है वो एक तरह से एक अच्छा लीडर भी होना चाहिए और टाइम टू टाइम वो अपने सबॉर्डिनेट्स को गाइड करता रहे, मोटिवेट करता रहे प्रॉपर, है ना। ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर वो एक अच्छा लीडर नहीं होगा, as manage as a manager वो काम करेगा, मतलब अपना एकदम होता है ना धौंस जमाएगा अपने एम्प्लॉयज़ पे, तो वो नहीं सुनेंगे एम्प्लॉयज़। आजकल क्या होता है, लोगों को एक लीडर चाहिए होता है, एक मैनेजर नहीं चाहिए होता। कंपनीज में ये सब फंडा चेंज हो गया है मैनेजर वाला कि डरा धमका के काम करा दो। आजकल उनको मोटिवेट करने के लिए अपनी लीडरशिप स्किल्स जो है वो यूज़ करनी पड़ती है। तो एक एचआर मैनेजर को एक अच्छा लीडर होना चाहिए ताकि सब उसकी बात अपनी विश से, ठीक है, अपनी इच्छा से उसकी बात माने और जाके ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव करें। आगे बढ़ते हैं। Should have sense of social responsibility and should make employees aware about their social obligations.
अभी इसको क्या करना है, कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की सेंस उसे होनी चाहिए, ठीक है, सोशली रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, और साथ में जो उसके एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी मतलब याद दिलाए रखना है, भाई तुम्हारी भी कुछ सोशल ऑब्लिगेशन है, कुछ सोशल ऑब्लिगेशंस या सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है सोसाइटी की तरफ, तो जो तुम्हें पूरी करनी है। जैसे कि सपोज अगर एम्प्लॉयज़ हैं बहुत ज़्यादा पेपर वेस्ट करते हैं, है ना, जरा सा एक पेज पे कुछ लिखा, गड़बड़ हो गई, उसे उठा के काट के फाट के उसे डस्टबिन में फेंक दिया, तो उसको ऐसे समझाना है कि भाई नहीं, ऐसे वेस्ट नहीं करो पेपर्स, है ना। तो सोशली कुछ ऑब्लिगेशन है जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि खुद भी पूरी करे और एम्प्लॉयज से भी पूरी करवाए। आगे बढ़ते हैं। Should be a good communicator, अच्छे से उसको कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा होना चाहिए। Courteous in dealing with workers, trade union leaders and top management. बहुत पोलाइटली रिस्पेक्ट से उसको बात करनी है, चाहे वो वर्कर्स से बात कर रहा हो, चाहे ट्रेड यूनियन लीडर से बात कर रहा हो, टॉप मैनेजमेंट से तो बात करेगा ही, उसके सीनियर हो गए वो, है ना। सो वर्कर से भी उसको अच्छे से ही बात करनी है, पोलाइटली बात करनी है, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो वर्कर्स हैं, जॉब छोटा है तो उनको धमका दो या कुछ बोल दो। जब वो अच्छे से बात करेगा पोलाइटली, उनको रिस्पेक्ट देगा, तभी उसके बदले में वो उसे कोऑपरेट करेंगे, ऑर्गेनाइजेशन को कोऑपरेट करेंगे, तो ये ज़रूरी है। सो कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। इसमें एक चीज़ और है कि लिसनिंग स्किल्स भी उसकी अच्छी होनी चाहिए। प्रॉब्लम मतलब जो है अपनी बात बताए नहीं, वो साथ में सुने भी कि वर्कर क्या कहना चाहता है, वो चीज़ भी इम्पोर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। Must not be biased, biased बिल्कुल नहीं होना चाहिए। Fair to each and every employee, सब एम्प्लॉयज को लेके बिल्कुल फेयर होना चाहिए, ठीक है। अभी कैसे, जैसे कि कोई भी चलो इश्यू हो गया अपने दो एम्प्लॉयज़ के बीच में, लेकिन जो पहला वाला एम्प्लॉय था वो एचआर मैनेजर का बहुत अच्छा फ्रेंड था, काफ़ी अच्छे रिलेशंस थे उनके, तो वो उसको सपोर्ट कर रहा है। जो बी वाला है उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है क्योंकि वो उसको नहीं जानता है, वो उसके लिए स्ट्रेंजर है। तो ऐसा चीज़ नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल फेयर होना चाहिए दोनों एम्प्लॉयज़ को लेके। अगर डांट मारे तो दोनों को मारो, नहीं मारनी है डांट, कुछ नहीं कहना है तो दोनों को मत कहो, बिल्कुल पार्शियलिटी नहीं करनी है, मैं ये कहना चाह रही हूँ एक एचआर मैनेजर को, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है। सो आपका ये टॉपिक खत्म। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.